Hello and welcome friends, loop को लेकर के एक अन्य प्रोग्राम हम देखेंगे Python में, और वो क्या है आइए देखते हैं। सबसे पहले तो यहाँ हम स्प्लिट जो प्रीडिफाइंड फंक्शन होता है उसको यूज करके देखेंगे इस प्रोग्राम में, ठीक है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर x नाम से एक बना लेता हूं मैं लिस्ट, ठीक है। अब यहाँ पर ये एक स्ट्रिंग है, एक तरह की लिस्ट तो होगी नहीं क्योंकि इसमें कोई स्क्वायर ब्रैकेट तो लगा नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक स्ट्रिंग ही समझिए इसे आप। यहाँ पर एप्पल कर दिया मैंने, और जो दूसरा है इसमें पियर कर देते हैं। अलग अलग फलों के नाम आपको देने हैं, ठीक है। तो दूसरे में हो जाएगा पियर, तो यहाँ पे कॉमा दे करके PEAR पियर हो गया। फिर कॉमा दे करके अगला नाम लिख देंगे जो भी आपके दिया गया है, इसमें देख लेता हूँ PEACH peach, ठीक है। तो ये लिख दिया कुछ फलों के नाम, और यहाँ पर आकर के लास्ट में क्लोज हो जाएगा ये। क्लोज करने के बाद करना क्या होगा, एंटर करना होगा, और यहाँ पे y नाम से बना लेता हूं एक, और इसमें x dot split करेंगे। ये सब एक ही में लिखा हुआ है, इसको ये स्प्लिट करके दे देगा, यही तो काम है इसका, ठीक है। तो ये हो गया x dot split. और कैसे कैसे स्प्लिट करना है तो कॉमा से देंगे, बस कॉमा ये आ गया है, हो गया बस, तो ये हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, अब यहाँ पर फॉर लगाते हैं लूप, ठीक है। तो लूप यहाँ पे लगा लेते हैं। तो ये लिखा मैंने फॉर, और अपना यहाँ पे हम लिख देते हैं z और फिर इन y, ठीक है, z इन y ये लिख दिया। और ये लिखने के बाद इसको यहाँ से कॉलन लगा करके और प्रिंट करवा देते हैं z को, ठीक है। तो z को प्रिंट करवाएंगे, ध्यान दीजिएगा z को, तो ये z को प्रिंट करवा रहा हूं, और यहाँ पे आप देखेंगे z को प्रिंट करवाने पे यहाँ पे एप्पल, पियर और ये पीच इस तरीके से आ रहा है। अगर हम इसको स्प्लिट नहीं करते, ध्यान दीजिएगा अलग अलग स्प्लिट होके आ रहा है कि नहीं, एप्पल, पियर और पीच। इसमें और भी नाम आप ऐड कर देते हैं, जैसे मान लीजिए मैं इसमें लिख देता हूं बनाना, BANANA, तो ये लिख दिया बनाना। तो अभी ये बनाना को भी स्प्लिट करेगा, तो देखिए नीचे यहाँ पे रिजल्ट में बनाना भी आ रहा है। तो ये जो कॉमा लगा हुआ है इसको हटा देगा ये, समझ रहे बात को, कॉमा जो लगा हुआ है उसको हटा देगा और अलग अलग करके ये दिखा देगा। बस स्प्लिट का यही काम है, ठीक है। तो देख लीजिए इसको, ठीक है। अब मान लीजिए इसमें अगर मैं स्प्लिट नहीं देता तब क्या होता, तो अगर हम स्प्लिट इसमें नहीं देते तो देखिए क्या होता है। इसको मैं हटाता हूं, ये लाइन जो लिखी है सेकंड वाली, इसको मैं हटा देता हूं, तो ये हटा दिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पर y दिया गया है, इसमें हमें x करना होगा क्योंकि x में ही सारा चीज स्टोर है, तो यहाँ पे x कर देते हैं y की जगह, ठीक है। अब इसको चलाते हैं तो दिखाता हूं क्या रिजल्ट आ रहा है। देखिए ये जो है ना कुछ इस तरीके से आएगा, देख रहे हैं, सब सेपरेट सेपरेट करके देगा, देखिए। और फिर नीचे कॉमा भी दिख रहा होगा आपको, कॉमा दिख रहा है ना, हर बार कॉमा दिख रहा होगा, ठीक है। जबकि हमने स्प्लिट जब लिखा था तो वो कॉमा हटा दे रहा था। तो ये देख लीजिए यहाँ पर जो स्प्लिट लिखा था उसका रिजल्ट क्या आया था। तो ये स्प्लिट हटाने के बाद और ये स्प्लिट लगाने के बाद, तो देखिए ये कुछ इस तरीके से आ रहा है, देख रहे हैं, ओके।